स्वागत है दोस्तों चत्तीजगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है वैन ड्राइवर की हत्या मामले में बड़ा खुलासा, महिला समेत तीन गिरफतार चत्तीजगर के न्यायधनी में होटल सेंट्रल पॉइंट के पीछे स्कूल वैन चालक की बेरहमी से हत्या मामले की गुथी को बिलासपूर पुलिस ने सुलजा लिया है चचेरे भाई ने प्रेमिका के साथ मिलकर ही भाई की हत्या कर दी थी हत्या से पहले पुलिस से बचने के लिए आरोपी टीवी पर क्राइम पेट्रोल देखा करता था इस सीरियल से वो पुलिस से बचने की तरकीब सीखता था इस मामले में पुलिस ने मृतक के चचेरे भाई उसकी प्रेमिका और एक अन्य को गिरफतार किया है दरसल 14 अप्रेल की सुबह चकरभाथा स्थित होटल सेंट्रल पाइट के पीछे एक अग्यात लाश मिली थी पुलिस मौके पर पहुँची तो शव के शरीर में काफी छोटे थी और एक हाथ का पंजा भी काटकर अलग कर दिया गया था मौके से शराब की बोतल भी बरामद की गई थी इस मामले को एसपी संतोष सिंग गंभीरता से लेते हुए एसपी राजेंद्र कुमार जायसवाल को मामले में जाच कर आरोपियों को गिरफतार करने के निरदेश दिये थे ACCU टीम और थाना की टीम मौके पर पहुँचकर शफ की शिनाख्त दीपक यादव पिता परदेशी यादव उम्र करीब 30 साल निवासी मकान नमबर 17 वार्ड नमबर 48 चौबे कॉलोनी अतला वास्त नया सरकंडा के रूप में की मृतक पेशे से ड्राइव था मृतक के संबंद में आसपास पूचताच की जा रही थी कि घटना स्थल पर ही घटना में प्रयुक्त खून से लथपत बियर बोटल पड़ा मिला बियर बोटल के पंजियन नमबर से बियर बोटल की निकी स्थान का पता लगाया गया बियर बोटल व्यापार विहार स्थित शराब दुकान से खरीदा गया था जानकारी मिली शराब दुकान पर लगे CCTV कैमरे से संदिग्धों की पहचान की गई एवं संदिग्धों की जानकारी एकत की गई जो पताचला की संदिग्धों का संबंध मृतक से है ACCU को पूछताच एवं साक्ष संकलन दोरान पता चला की सरकंडा अटल आवास की ललिता यादव जो अपने पती को छोड़ कर रह रही है उसका संबंध आरोपी दुर्गेश यादव से था लेकिन दुर्गेश यादव ललिता यादव का किसी और से बातचीत करना दुर्गेश को पसंद नहीं था इस बात से दुर्गेश काफी नाराज रहता था अपने चचेरे भाई मृतक दीपक यादव वर ललिता यादव के बीच संबंध होने की बात पर कई बार ललीता से जगा भी हुआ था और मृतक दीपक को जान से मार दूनगा कहकर धमकी भी देता था इसी बात को लेकर कई बार मृतक दीपक और आरोपी दुर्गेश यादव के बीच जगा भी हुआ था दीपक के नहीं मानने पर दुर्गेश अपनी प्रेमिका ललिता के साथ मिलकर उसके हत्या की प्लानिक तैयार की साथ ही हत्या की घटना के बाद पुलिस से बचने की तरकीब के लिए यूट्यूब पर काईम पैट्रोल देखा करते थे